हेलो दोस्तों, देखे आज मैं एक और वीडियो लेकर आही हूँ आप लोगे लिए और आज का देखे पैटर्न इस तरीके से है जो हम ग्राफ में पैटर्न बनाते हैं जैसे फंदे हमें काउंट करने के बाद जो हम डिजाइन बनाते हैं और इस तरीके से में फ्लावर बनाना आंवाना। 14 उड़न Questo आपको प्रोजेक्ट में आपको लेए लिए आनों प्रोजेक्ट्ट में इतना पेटर की धर फूल का इतना pattern है यह पूरा 13 फंदों का है और दो दो फंद है मैंने शुरू राकरी में एक्स्टा रखे हैं तो मैंने यहां पर दो सेट बना कर रखा हुआ है देखिए इस तरीके से अगर आप ऐसे सीधा देखें और अगर आप साइड में बनाएंगी तो इस तरीके से देखेग इसलिए मैंने ऐसे बनाया है कि मैं आपको दोनों साइट से दिखा दूं तो यह डिजाइन मैंने बना कर रखे हुए मैं आपको अभी 14 सलाइया आपको बना कर दिखाऊंगी और जिसको भी यह डिजाइन अच्छी लगती है प्लीज मेरी वीडियो को फॉलो करिए और मेरी से डिजाइन बनाते हैं पूरी गवगव पूरे स्वेटर में ओवर और यह डिजाइन भी बनती है मैंने अभी शुरुआत की है इस डिजाइन की तो मैंने सिर्फ यहां पे एक सिंपल सा फ्लावर बनाया है अगर आपको यह डिजाइन पसंद आए तो प्लीज लाइक अपने फ्रेंड्स और फैमली में तो फिर देखें यहां पर मैंने 17 फंद लिये हैं मैंने दो दो चार फंद एक्स्ट्रा और तेरह फंद डिजाइन के यह जो फूल है तो उसके लिए मैंने लिए तो देखें मैं आपको आगे बनाकर दिखाती हूं कि हमें कैसे बनाना है इसीज को अधे आउट तो देखें यहां पर यहां पर यह मैंने 17 फंद डाल कर और 2 सीधसर जीधसर का एक ऐस बार्डर बना लिया है जैसे कि हम बार्डर की बात डिजाइन जब शुरू करेंगे तो वैसे तो यहां पर देखें मैंने 17 फंद लिए हूँ है अब हम डिजा तो देखिए, शुरू के हम 5 फंदे सीधे बनाएंगे, वाइट कलर से बनाएंगे, 5 फंदे हम वाइट कलर से बनाएंगे, 1, 2, 3, 4, और ये 5, अब हमें 1 फंदा जो दूसरा कलर जो भी आप फ्लावर के लिए लेना चाहें, और आप उसे यूज कर सकते हैं मैं यहाँ इह दीए altri green color लगाँगी तो यह हम यहाँ पे एक फंदा green color से बना लेंगे फिर उसके बाद पांच फंदे हम white color से बना इंगे तिन, चार, पांच और फिर से हम एक फंदा green color से तो जब हम color change करेंगे तो देखिए यह वाइट पोला उन नीचे करेंगे और उसके उपर से हम यह ग्रीन Ultra के उन को लाइίναι ठोला जब जिदा सी वइंगे करते हैं कि आ पहनी कंद अब हम सिद्धी तरफ ही सलाई अद्ली सलाई ओमर दूसरी सलाय में देखे क्या करना है पाँच-फंद who मीड बना लेंगे इस में आप हम दोनों ही तफ से डिजाइन बनाते हैं इसमे यह नहीं होता है जी हम सीधी द health से ही डिजाइन बनाते हैं तो देखिए यह आंपे पांच फंदे मैं उल्टे आइट कलर से बना लूंगि अब हम ग्रीध कलर से बनाएंगे दो फंदे तो हम झब ग्रीध कलर हम कर चन्हे आए तो इस सुन को हम इस बा Nut को हम इस तरीके से रखेंगे और उसके उपर से हम dark green color लाएंगे तो 2 फंदे हम green color से बना लेते हैं फिर हम 3 फंदे white color से बनाएंगे 3 फंदे white color से फिर से हम 2 फंदे green color से बनाएंगे और पांच फंदे हम यह हम वाइट कलर को कम्प्लीट कर लेंगे पूरी दो सलाई हमारी यह कम्प्लीट हो गई यह कैमरा मेरा फोकस नहीं कर रहा है आप लोग प्लीज मेरी बातों पर ध्यान रखेगा अगर आपको फंदे क्लियर ना देख रहे हूं तो अब यह तीसरी सलाई है तो तीसरी सलाई में देखिए फिर से हम पांच फंदे सीथे बनाएंगे पांच फंदे सीथे वाइट कलर से अब हम ग्रीन कलर से तीन फंदे बनाएंगे तो इसको हम इस तरीके से लेंगे कि हमारे जून हम साथ में पुनाई कर रहे हैं लॉक हो जाए तीन फंदे हम ग्रीन कलर से बनाएंगे और सेंटर का एक फंदा हम वाइट कलर से बनाएंगे और फिर से हम ग्रीन कलर से तीन फंदे बनाएंगे अब हम फिर से पाँच फंदे उल्टे बना लेंगे तो ये हमारी तीन सलाईयां कम्प्लीट हो गई अब हम अपनी डिजाइन की चौथी सलाई पर आते हैं तो देखिए अब ये चौथी सलाई है चौथी सलाई में हमें दो फंदे वाइट कलर से बनाने हैं हर सलाई पर आपकी फंदी कलर चेंज होते जाएंगे इसलिए आप मेरी वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा अब हमें तीन फंदे ग्रीन कलर से बनाने हैं तीन फंदे ग्रीन कलर से बन गए एक फंदा हम वाइट कलर से बनाएंगे फिर दो फंदे हम ग्रीन कलर से बनाएंगे फिर से एक फंदा हम वाइट कलर से बनाएंगे फिर से दो फंदे हम ग्रीन कलर से बनाएंगे फिर से हम एक वाइट बनाएंगे और फिर तीन फंदे हम गिरिन कलर से बनाएंगे और फिर हम यह वाइट कलर से दो फंदे बना देगे तो यह हमारी फोर्त रो चौती सलाई हमारी यह कंप्लेट हो गई अब हम आ जाते हैं अपनी पाचवी सलाई पर पाचवी सलाई में हमें तीन फंदे सीधे बनाने है वाइट कलर से और फिर से तीन फंदे हमें ग्रीन कलर से बनाने है तीन फंदे ग्रीन कलर से पाचवी सलाई है यह एक फंदा वाइट कलर से फिर से एक फंदा ग्रीन कलर से एक वाइट एक ग्रीन फिर से एक वाइट और एक ग्रीन यह देखें यहां पर ऐसे यह बन गया है अब हमें जो है तीन फंदे हम यह एक वाइट के बाद हम तीन फंदे ग्रीन बनाएंगे इसको थोड़ा लूज ही लेकर चलिएगा क्योंकि फिर डिजाइन हमारी बाद में थोड़ा खिची खिची सी हो जाती है इसलिए हमें जो भी हम फंदे बना रहे हैं थोड़ा लूज लूज बनाएंगे तो यह हमारी पाचवी सलाई कम्प्लीट हो गई अब हम अपनी चटी सलाई पर आ गए हैं तो आईए देखते हैं कि चटी सलाई में हमें क्या करना है तीन फंदे सौरे चार फंदे हम वाइट कलर से उल्टे बनाएंगे उल्टे और सीधे तो हमें बना नहीं है बस हमें कलर का दियान रखना है तो अब मैं आपको आगे कलर बताऊँगी चार फंदे वाइट कलर से तीन फंदे हम ग्रीन कलर से बनाएंगे एक दो तीन अब एक फंदा हम वाइट कलर से बनाएंगे फिर से एक फंदा हम ग्रीन कलर से बनाएंगे फिर से एक फंदा हम वाइट कलर से बनाएंगे और फिर से तीन फंदे हम ग्रीन कलर से बनाएंगे और चार फंदे लास्ट के हम वाइट कलर से बना देंगे तो ये हमारी छटी सलाही कमप्लेट हो गई ये चटी सलाई हमारी कम्प्लीट हो गई है एक दो तीन चार पांच छे और ये छे सलाई हो गई अब हम सात्वी सलाई पर आ गए सात्वी सलाई में हमें सात फंदे वाइट कलर से बनाने है एक दो तीन चार पांच छे और साथ अब एक फंदा हमें गरीन कलर से बनाना है फिर से एक फंदा हम वाइट कलर से बनाएंगे फिर से एक फंदा हम ग्रीन कलर से बनाएंगे और फिर बाकि सारे पंदे ये साथवी सलाई है उसमें हम वाइट कलर से बना देंगे अब ये देखिए आटमी सिलाई है, आटमी सिलाई में हमें क्या करना है, ये ध्यान से देखिएगा, चार बंदे वाइट कलर से हम बनाएंगे चार बंदे वाइट कलर के, तीन बंदे हम ग्रीन कलर के बनाएंगे एक बंदा वाइट कलर से बनाएंगे, फिर से एक बंदा ग्रीन कलर से बनाएंगे एक पंदा वाइट कलर से फिर से तीन पंदे हम गरीन कलर से बनाएंगे और फिर हमें चार पंदे वाइट कलर से बना देने तो यह हमारी आच सलाईयां कम्प्लीट हो गई अब हम देखेंगे कि हमें नौवी सलाई में क्या बनाना है कैसे अब नौवी सलाई में हमें तीन फंदे सीधे बनाने हैं तीन फंदे सीधे नहीं सुरी सीधे तो हम बनाई रहे हैं वाइट कलर से बनाएंगे और तीन फंदे हमें ग्रीन कलर से बनाने हैं एक फंदा वाइट कलर से हम बनाएंगे और एक फंदा हम ग्रीन कलर से बनाएंगे सौरी दो फंदे हम ग्रीन कलर से बनाएंगे एक फंदा हम वाइट कलर से बनाएंगे दो फंदे ग्रीन कलर से बनाएंगे और फिर से एक फंदा हम वाइट कलर से सौरी यहां पे यह थोड़ा गरबर हो गए मैं आपको फिर से बताती हूँ यह देखें नौई सिलाय में यहां पे थोड़ी गरबर हो गए थी तो मैं आपको फिर से बता देती हूँ कि शुरू के तीन फंदे हम वाइट कलर से बनाएंगे तीन फंदे ग्रीन एक सफेद वाइट कलर से एक ग्रीन फिर से एक सफेद बनाएंगे हम वाइट कलर से फिर से एक ग्रीन कलर से बनाएंगे फिर से एक वाइट कलर से बनाएंगे और फिर तीन फंदे हम ग्रीन कलर से बनाएंगे और तीन फंदे हम फिर से वाइट कलर से बना देंगे जो हमारे फंदे बचे हुए हैं उन्हें हम वाइट कलर से बना देंगे अब हम अपनी दस्वी सलाई पर आ गए हैं देसफी से लाइन में देखे हमें क्या करना है अब हम दो फंदे वाइट कलर से बनाएंगे दो फंदे वाइट कलर से बनाएंगे उसके बाद तीन फंदे हम ग्रीन कलर से बनाएंगे फिर से एक वाइट बनाएंगे दो फंदे हम ग्रीन कलर से बनाएंगे एक फंदा वाइट कलर से बनाएंगे फिर से दो फंदे ग्रीन कलर से बनाएंगे एक फंदा वाइट कलर से बनाएंगे फिर से हम तीन फंदे ग्रीन कलर से बनाएंगे और दो फंदे हम वाइट कलर से बनाएंगे जिसको भी यह डिजाइन पसंद आती है तो वो यह जो वीडियो है यह पूरी देखेगा तब ही आपको यह clear समझ मैंगा कि इस फूल को हमें कैसे बनाना है तो देखिए यहां पर हमारी लगबग यह हम यहां पर काउंट कर लेते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस सलाईय हमारी कंप्लीट हो गई है अब चार सलाईय हमारी इस डिजाइन की बच्ची हुई है तो फिर हम चारती सलाई भी शुरू करते हैं कि हमें कैसे कैसे बनाना है तो सबसे पहले देखिए हम यहां पर पांच फंदे हम नॉर पांच फंदे वाइट कलर से तीन फंदे हम ग्रीन कलर से बनाएंगे फिर एक फंदा वाइट कलर से बनाएंगे तीन फंदे हम फिर से ग्रीन कलर से बनाएंगे और उसके बाद हमें यह पांच फंदे वाइट कलर से बना देने अब यह हमारी ग्यारा सलाई कंप्लीट हो गई अब हम अपनी बारवी सलाई पर आ गए हैं बारवी सलाई में देखिए हमें क्या करना है अब हमें फिर से पांच फंदे उल्टे वाइट कलर से बनाने हैं उल्टे अब हम दो फंदे ग्रीन कलर से बना लेते हैं एक फंदा दो फंदा और तीन यह तीन फंदे हम वाइट कलर से बनाएंगे फिर से दो फंदे हम ग्रीन कलर से बनाएंगे और फिर से लास्ट के पांच फंदे हम वाइट कलर से बनातेंगे अब हमारी बारा सलाईयां कम्प्लीट हो गई है अब हम इसको हम अपनी तेरवी सलाई पर आ गए है तो देखिए हमारा फूल कम्प्लीट होने वाला है लग बग फिर से हम पांच फंदे सीधे बनाएंगे वाइट कलर से पांच फंदे वाइट कलर से अब हमें सिर्फ एक फंदा ग्रीन कलर से बनाना और बीच के पांच फंदे हम वाइट कलर से बनाएंगे प्रसे हम इसे एक पन्दे को ग्रीन कलर से बना देंगे और ये पांच पन्दे हम वाइट कलर से बना देंगे यह ऐसी डिजाइने मुझे बहुत पसंद है तो मैंने सोचा कि क्यों नहीं इस की हम डिजाइन की इस डिजाइन की शुरुआत करते हैं तो मैंने इस फूल से शुरुआत की है आगे मैं आप लोगों को और भी बहुत सी डिजाइन ऐसी में बना कर दिखाऊंगी और अब ये जो लास्ट जो हमारी आकरी सलाई है चौथी चौदमी सलाई है 14 रो है इसे हम प्लेन उल्टा वाइड कलर से पूरा बना देंगे तो ये हमारी 14 सलाईयां कंप्लीट हो जाएगी और हमारा फ्लावर भी फूल भी बनकर तयार हो जाएगा प्लीज जो भी मेरी वीडियो देखता है अगर आपको कुछ भी हल्पिंग लगता है कुछ भी आपको अच्छा लगता है तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक किया करिए और सब्सक्राइब भी करिए बहुत से मेरे पास कोश्चन आते हैं मुझे बहुत अच्छा लगता है और मैं बहुत पूरी कोशिश करती हूँ कि आपके सवालों के जवाब भी मैं दूँ तो देखिए यहाँ पे हमारी यह डिजाइन कंप्लीट हो गई है तो मैं आपको क्लियर दिखाती हूँ कि यह हमारा फ्लावर किस तरीके से दिखा देखिए कितना प्यारा और कितना अच्छा सा बनकर तयार हुआ है और बहुत असान से कुछ स्टेप हैं जो हमें फॉलो करने जब आप एक से दो बार इसे बनाएंगी तो आपको ऐसे ही सार अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो जरूर लाइक करिएगा शेयर करिएगा कमेंट करिएगा मेरी चैनल को सब्सक्राइब करिएगा थैंक यू